नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। मित्रों, इसका byaring ख़राब हो गया है। ये 8hp का ListarEngine है। ये देख लीजिएगा, ये इस तरह से हिल रहा है आगे पीछे, और इसका इस Side का byaring ख़राब हो चुका है, तो ये चेंज करना है। वैसे हम एक Side का byaring बिना सारा इंजन खोले ही चेंज कर सकते हैं, लेकिन इसमें और भी कुछ काम करना है, तो इसलिए वो अगली वीडियो में हम आपको दिखाने, दिखाएंगे। तो ये देख लीजिएगा, ये गलत चोट लग रही है। ये हमें इसकी नहा पर चोट लगानी है, यहाँ चोट नहीं लगानी है। ऊपर वाली Side में बिल्कुल इसकी करनी पे ही चोट लगानी है, जो इसका ये नहा बनी हुई, यहाँ पर चोट लगानी है, ना कि यहाँ चोट लगानी है। यहाँ चोट लगाएंगे ताकि ये टूटे नहीं भील, और क्योंकि घन की चोट से टूट सकता है, तो ये सावधानी बरतें। अब गजन पिन लगाकर चाबी को बाहर खिसका लेंगे। ये देखिए चाबी बाहर आ चुकी है। अब हम क्रैंक के अंदर एक लकड़ी डालकर क्रैंक को रोक लेंगे और भील को घुमाकर बाहर खींच लेंगे। मित्रों ये देखिए, ये व्हील बाहर आ चुका है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा। ये होजिंग खोल लेंगे। इसका कंप्लीट वीडियो हम नेक्स्ट टाइम अपलोड करेंगे। ये होजिंग हमने बाहर निकाल लिया है। देखिए byaring की पोजीशन भी आपको दिखाते हैं निकाल कर। इस तरह से एक रोड के द्वारा byaring को बाहर निकाल लेंगे चोट लगा करके। इधर कोन पर हम इस रोड को लगाएंगे इस तरह से, और हथौड़े की चोट से हम byaring को बाहर निकाल लेंगे। ये byaring हमने निकाल लिया है और क्रैंक को साफ भी कर दिया है। ये देखिए byaring की पोजीशन ये है, इस पर बैरिंगों की गोलियों पर दाग आ चुके हैं। ये काफ़ी, जिसकी वजह से आवाज़ और प्ले हो गई थी, डाउन हो गया है byaring. ये देखिए ये काफ़ी इस पर दाग बन चुके हैं स्लिप पर भी। ये हमने एक नया byaring लिया है, अब इसको इस तरह से लगाएंगे।
एक दो इंची के पाइप के थ्रू हम इसको ठोकेंगे, जो बड़ी आसानी से और परफेक्टली ठुक जाता है। इस तरह से देखिए आसानी से बैठ जाएगा। अगर हम छैनी से ठोकेंगे तो byaring टूटने का ख़तरा रहता है, यानी कोन फट जाती है, कहीं कहीं से झड़ जाती है। तो इस तरह से हमने byaring को, ये दो इंची के पाइप का हमने एक बनवा रखा है इसीलिए, तो ये देखिए परफेक्टली अपनी जगह पर byaring बैठ गया है। अब ऑयल सील को निकाल लेंगे। ये 200 316 नंबर की सील या 200 350 नंबर भी कहते हैं। byaring स्लिप को भी एक छैनी के द्वारा निकाल लेंगे। स्लिप को निकाल लिया है। अब यहाँ पर हम इसको साफ करके नई स्लिप लगाएंगे। ये देख लीजिएगा, ये हटा दिया इसको। ये हम कुछ सिम लगाएंगे। ये चार सिम है, byaring सिम बत्तीस दो सौ ग्यारह नंबर के सिम कहलाते हैं और byaring भी बत्तीस दो सौ ग्यारह नंबर के इसके अंदर लगते हैं। ये नई स्लिप इसमें लगा देंगे। byaring स्लिप को बैठा लिया गया है पूरी तरह से। अब यहाँ लगाकर चेक करेंगे, अगर कुछ सिम लगाने पड़ेंगे तो बाद में देखेंगे। पहले इसको हम एक बार दो नटों के थ्रू टाइट करके देख लेते हैं। ये दो नट लगाकर हम इसको टाइट करेंगे। यदि टाइट हो जाता है तो हमें पैकिंग लगाने होंगे और इसमें पिले रह जाती है तो हमें सिम लगाने पड़ेंगे। बस यही सेटिंग होती है। अब हमने इसको घुमाकर देखा है, अब हिलाकर भी देखेंगे पिले तो नहीं है। ये देखिए बिल्कुल भी इसके अंदर पिले नहीं है, देख लीजिएगा बिल्कुल परफेक्ट। ये हिलाकर देख रहे हैं, बिल्कुल परफेक्ट है ये। अब ऑयल सील लगा देंगे। ये दो सौ तीन सौ सोलह नंबर की ऑयल सील एक बाल के थ्रू, हेड के बाल के थ्रू हम इसको ठोक लेते हैं। इससे परफेक्ट ठुक जाती है सील।
ख़राब भी नहीं होती और मुड़ती भी नहीं है। वैसे ये देख लीजिएगा, ये बैठ चुकी है ऑयल सील अपनी जगह पर। अब हम व्हील लगा देंगे। फ्लाई व्हील को इस तरह से हम अंदर बैठा देंगे। फ्लाई व्हील को भी हम प्रॉपर जगह पर रखेंगे, ना ज़्यादा बाहर रखेंगे और भिड़ाकर भी नहीं रखेंगे। ये देखिए, अभी इसमें थोड़ा सा गैप और कम करेंगे, यानी डेढ़ सूत के समथिंग ये हमने इसमें गैप बना दिया है ताकि आगे अगली बार भी आसानी से पीछे ठुक सके और चाबी ढीली हो जाएगी तो व्हील आसानी से निकल जाता है। ये हम इसमें पैकिंग लगाएंगे लोहे के, एक आरी का ब्लेड है और एक टीन का टुकड़ा हमने चाबी टाइट करने के लिए लगाया है। अब एक बार चाबी को ठोक देंगे। ये थोड़ा सा बाहर इसलिए रखे जाते हैं ताकि ये चाबी के साथ अंदर चले जाएंगे। ये देख लीजिएगा, चाबी अभी परफेक्ट टाइट नहीं है, चाबी अभी ढीली है, तो हम इसको एक बार निकाल करके अभी इसमें हम और एक दो सिम और लगा देंगे ताकि चाबी टाइट हो जाए। चाबी को निकाल लिया है और हमने एक सिम यानी एक टीन का लहना और हमने इसमें लगाया है। अब ये देख लीजिएगा, ये परफेक्ट टाइट ठुक गई है चाबी। अब ये देख लीजिए, ये हमारा byaring कंप्लीट हो गया है। क्रैंक बिल्कुल फ्रेश भी घूम रही है और प्ले है ही नहीं। तो मित्रों, ये वीडियो यहीं तक, मिलेंगे आगे अगली वीडियो में और इस इंजन की कंप्लीट वीडियो भी आगे दिख।